तो सबसे पहले हम बात करेंगे सोना कॉमस्टार के बारे में या फिर सोना BLW लिमिटेड के बारे में। सो आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो इन स्टॉक में हमें बहुत ही एक शानदार तेजी देखने को मिला, लगभग छः परसेंट की तेजी। सो तेजी के पीछे का रीज़न की बात करें तो एक बहुत ही कमाल की न्यूज़ निकल के आया। अगर उस न्यूज़ की बात करें तो सोना कॉमस्टार दोस्तों फर्स्ट ऐसे ऑटो पार्ट बनाने वाली कंपनी है जो कि उनको पीएलआई स्कीम के लिए वो सर्टिफिकेट हमें मिलते हुए देखने को मिले। और जैसे ही न्यूज़ आया आप देख सकते हो स्टॉक हमें रॉकेट बनते हुए देखने को मिला। और इसी न्यूज़ को अगर हम थोड़ा सा और डिटेल में कवर करें तो, तो आप देख सकते हो कि ये न्यूज़ आज ही के दिन की न्यूज़ है कि कंपनी में स्टॉक में तेज़ी इसलिए आया क्योंकि इस, इस कंपनी को आप देख सकते हो first automatic component manufacturer company है जो कि जिन्होंने रिसीव किया certificate under the production linked incentive, यानी जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में पीएलआई स्कीम बोलते हैं। क्योंकि इससे पहले कंपनी ने सेवन टाइम एप्लीकेशन हमें फाइल करते देखने को मिला था डिफरेंट प्रोडक्ट में। तो उसके बाद इन पीएलआई स्कीम के साइड से या फिर सरकार के साइड से उनको ये लेटर या फिर सर्टिफिकेट हमें रिसीव होते हुए देखने को मिले इस कंपनी को। और आपको पता है जो सरकार है ये पीएलआई स्कीम ये इंसेंटिव इसलिए देते ताकि जो लोकल कंपनी है वो वो ज़्यादा से ज़्यादा इंकरेज हो उनको और वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन अपनी मतलब प्रोडक्शन करते हुए आपको देखने को मिले। सो इन्हीं के चलते वो इंसेंटिव दिए जाते हैं। तो लाइकली बताया भी जा रहा है जो एलोकेटेड रहेगा इन सेक्टर के लिए तो लगभग 26,000 करोड़ के आसपास इतना बड़ा इंसेंटिव इन सेक्टर को दिया जा सकता है। तो डेफिनेटली जिनमें सबसे पहला नाम हमें सोना कॉमस्टार के ही आते हुए देखने को मिले, जो कि इन कंपनी के लिए फिर इस कंपनी के जितने भी इन्वेस्टर हैं या फिर जितने भी शेयर होल्डर हैं उनके लिए तो ये बहुत ही कमाल के और एक बहुत ही धमाकेदार न्यूज़ है। सो सोना कॉमस्टार लिमिटेड की बात करें, कंपनी ये स्टॉक बिल्कुल भी खराब नहीं। अगर आप इसके एक साल की परफॉर्मेंस को देखोगे तो नियर बाय फोर्टी परसेंट के आसपास की तेजी, और फिर से आज के दिन की न्यूज़ के बाद स्टॉक ने फिर से एक अच्छे कमबैक दिखाया। तो क्या ये जो बार बार यहाँ पे आने के बाद स्टॉक गिरावट दिखाते हैं, इस साढ़े छः सौ के लेवल को वो सस्टेन नहीं कर पाते, तो क्या इस बार स्टॉक क्या इस न्यूज़ के प्रति स्टॉक में एक बड़ा मूवमेंट आएगा? तो ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि आज भी देखा जाए ये स्टॉक टॉप लेवल से आज भी एक अच्छा खासा डाउन है, क्योंकि एट फोर्टी के आसपास का टॉप लेवल है, लगभग दो सौ पॉइंट डाउन है। तो क्या अब इसमें ये जो मोमेंटम स्टॉक में बना है, क्या इस न्यूज़ के चलते क्या ये मोमेंटम या तेजी और भी कुछ दिनों तक कंटिन्यू रहेगा? क्या इस टॉप लेवल को शॉर्ट टाइम के अंदर टच करेगा? ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि न्यूज़ तो बहुत कमाल की, क्योंकि दोस्तों जितनी ज़्यादा ये प्रोडक्शन करेंगे उतनी ज़्यादा इनको स्कीम का फ़ायदा बेनिफिट मिलेगा, इंसेंटिव मिलेगा, और आने वाले टाइम में कंपनी के सेल्स भी आपको अच्छे खासे इंक्रीज होते हुए देखने को मिलेगा। तो सेल्स इंक्रीज होगा, प्रॉफिट प्रॉफिट तो ईपीएस तो ऑटोमेटिक स्टॉक प्राइस में भी आपको बहुत ही कमाल के जंप देखने को मिल सकता है। तो बहुत ही अच्छे और बहुत ही धमाकेदार न्यूज़ देखने को मिल रहा है। अगर आपके पास कोई और भी दू, दूसरा एंसिलरी वाली कंपनी है, जैसे कि अगर मैं इसकी लिस्ट भी निकाल दूँ, लिस्टिंग के हिसाब से बोस भी है, मदरसन सुमी भी है, ट्यूब इन्वेस्टमेंट, उनो मिंडा, अगर ये भी कंपनी अगर आपके पास है तो इनको भी फोकस बना कर रखना, शायद से इनमें भी आपको इसी प्रकार के अनाउंसमेंट भी या फिर न्यूज़ भी शायद से आपको आने वाले टाइम में सुन आते हुए देखने को मिल सकता है। तो ये सारे के सारे अच्छी कंपनी, अगर किसी के पास सोना कॉमस्टार है और आपने टॉप पे बाई किया, इस कंपनी के सबसे बड़े नेगेटिव पॉइंट है कि इसके वैल्यूएशन, मतलब आज भी देखोगे तो सेवेंटी एट्टी के पी देखने को मिलेगा, तो पी एट्टी का होना हंड्रेड का होना बिल्कुल भी गलत नहीं है।
बट उसके हिसाब से आपका अर्निंग्स, आपके प्रॉफिट होना चाहिए, जो कि अभी तक तो इस कंपनी उस प्रकार के दिखा नहीं। तो एक दो बार अगर बड़े बड़े कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिल गए तो ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा, पीबी कोलअप हो जाएगा अगर कंपनी अच्छे प्रॉफिट दिखा दे तो। और स्टॉक जहाँ से गिरा है उसके ऊपर भी हज़ार के ऊपर भी जाते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। तो अच्छी कंपनी, आप इसमें लंबी अवधि के लिए, मतलब ये लॉस में निकलने वाले, अगर आप अभी तक बने हो टॉप पे जल्दबाजी में लिस्ट होने के बाद बाय करने के बाद, तो बस इतना कहना, अगर आप होल्ड करोगे तो बहुत ही अच्छी कंपनी है, डेफिनेटली फ्यूचर में आपको बहुत अच्छे खासे रिटर्न बना के कंपनी दे सकती है। कंपनी के सेक्टर बहुत कमाल के, ऑटो एंसिलरी वाले सेक्टर है जिनमें हर एक कंपनी अच्छा कर रहा है, ये कंपनी भी फ्यूचर में बहुत ही डिसेंट परफॉर्मेंस दे सकती है। दूसरा स्टॉक की बात करें तो पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड। सो अगर हम पॉलीकैब की बात करें तो आज के दिन भी लगभग हमें पौने दो परसेंट के आसपास की तेजी देखने को मिला। पिछले पाँच दिन की बात करें तीन सौ तीन परसेंट। एक एक मंथ की बात करें तो आप देख सकते हो कि फोर्टीन से लेकर फिफ्टीन परसेंट की तेजी। और फर्स्ट जनवरी से देखोगे तो आज भी गिरावट है बारह तेरह परसेंट। एग्जैक्टली देखोगे तो ये गिरावट आपको सोलह परसेंट तक भी देखने को मिल जाएगा। बट इतने कंसोलिडेशन के बाद जो एक छोटा सा जंप आया उसके बाद स्टॉक इस लेवल को बहुत ही अच्छी तरह से हमें सस्टेन या फिर कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही बड़े प्लस पॉइंट, मतलब ये ब्रेकआउट नहीं होनी चाहिए। अगर इसी लेवल पर स्टॉक और भी कुछ दिनों तक ट्रेड करे तो अप मूवमेंट जाने के लिए फिर अच्छे ब्रेकआउट के लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव सिग्नल के हिसाब से भी आप कंसिडर करके चल सकते हो। सो पॉलीकैब की बात करें, आपको पता है इन स्टॉक के लिए अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगा इसका टेक्निकल भी रहेगा। आप देख सकते हो कि इससे पहले स्टॉक इसी रेंज में था, लगभग चार हज़ार दो सौ पचास से लेके साढ़े चार हज़ार के रेंज में। एक मंथ कंसोलिडेशन के बाद, पूरे एक मंथ के बाद एक ऐसा ब्रेकआउट आया कि दो दिन में स्टॉक तीन दिन में पंद्रह परसेंट के कमाल की रैली दिखा है और उसने इस लेवल को भी ब्रेक कर दिया और सात सौ पचास को भी ब्रेक कर दिया और उसके ऊपर पिछले चार दिन से आप देख सकते हो अपने आप को बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिला, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इससे पहले इसने इस लेवल को होल्ड किया था, तभी इसने साढ़े चार हज़ार को ब्रेक किया, साढ़े चार हज़ार को सपोर्ट के हिसाब से काम किया, तभी चार हज़ार सात सौ पचास को ब्रेक किया। अगर इसने चार हज़ार सात सौ पचास को जो अभी तक इस लेवल को वो होल्ड कर रहे हैं, अगर इसको होल्ड किया, इसी के ऊपर कंसोलिडेशन और कुछ दिन दिखाता है तो बार बार वो जाके पाँच हज़ार के लेवल को ब्रेक करने की ज़रूर कोशिश करेगा। अगर उसने एक बार फाइव थाउजेंड को ब्रेक कर दिया, उसके ऊपर देखो ब्रेक करना उतना इंपॉर्टेंट नहीं, उसके बाद अगर कुछ दिनों तक ऐसे ही ट्रेड करे, कुछ दिनों तक वो कंसोलिडेशन करे, तो उसके बाद जाके एक बहुत बड़े मूवमेंट भी आपको डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। क्योंकि जब जब इसने फाइव थाउजेंड को ब्रेक किया, उसके ऊपर सस्टेन दिखाया, उसके बाद बड़ा मूवमेंट आया, आप बार बार देख सकते हो। तो शायद इस बार भी अगर फाइव थाउजेंड को ब्रेक करे, क्लोजिंग दे, तो शायद इसके बाद भी एक बहुत बड़ा बाइंग आ सकता है। बट ये इफर्ट वाली बात है, इतना ईजी नहीं रहेगा कि फाइव थाउजेंड को ब्रेक करे और उसके बाद क्लोजिंग दे, उसके बाद फर्दर तेजी आए। और ये मैंने दोस्तों किसी ब्रोकरेज हाउस को भी यही टारगेट है, इससे पहले जो पॉलीकैब का टारगेट दिया था आप देख सकते हो, और जैसे इसने आज के दिन थोड़ा सा तेजी दिखा है तो आज के दिन फिर से उन्होंने माइनस थ्री पॉइंट फाइव परसेंट के डाउनग्रेड कर दिया है कि अभी जो पॉलीकैब का टारगेट रहेगा वो इसी रेंज में शॉर्ट टाइम के अंदर कुछ दिनों तक, मतलब अड़तालीस सौ से लेके सैंतालीस सौ या फिर ये सौ पॉइंट के अंदर ही स्टॉक अपने आप को ट्रेड या फिर कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिल सकता आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन तक।
लेकिन अगर इसने 5000 को ब्रेक कर दे, और भी इंपॉर्टेंट इसलिए रहने वाला है दोस्तों क्योंकि ये जो स्टॉक गिरा था, आप देख सकते हो ये जो स्टॉक है 10 जनवरी ये स्टॉक 5000 के नीचे इसके प्राइस थे और उसके बाद ही स्टॉक एक ही दिन में 22% गिरा था। तो जहाँ से स्टॉक को नेगेटिव न्यूज़ से स्टॉक गिरा था, अगर उसी लेवल को स्टॉक अगर ब्रेकआउट कर दे तो शायद से फिर से स्टॉक में एक बड़ा बाइंग आ सकता है, यानी कि 5000 के लेवल है। तो देखते कब तक इस लेवल को ब्रेक करता है, और ब्रेक करने से भी इंपॉर्टेंट चीज़ कि उसको उस लेवल को आप सस्टेन करो। अगर आप सस्टेन करोगे तभी जाके सपोर्ट के हिसाब से एक अच्छे बाइंग आ सकता है। तो क्या इस लेवल पे जिन्होंने स्टॉक को, जब स्टॉक 4000 के नीचे आया था तब जिन्होंने बाइंग नहीं किया था, इस गिरावट का फ़ायदा नहीं उठाया था, जिन्होंने 4200 पे फ़ायदा नहीं उठाया, जिन्होंने साढ़े चार हज़ार पे बाई नहीं किया, क्या उनको अभी बाय करना चाहिए? क्योंकि आज भी स्टॉक टॉप लेवल से 16% डाउन है रफली देखोगे तो, तो 16% की डिस्काउंट में क्या अभी इसमें एंट्री लेना सही रहेगा? तो सेम चीज़ें मैं पहले ही बोल चुका हूँ और अब भी सेम चीज़ें आपको बोल रहा हूँ। अगर आपको कंपनी अच्छी लगती है, पहला पॉइंट बिजनेस अच्छे लगते हैं और लॉन्ग टाइम के साथ जाना चाहते हो, उसके साथ साथ ये जो गिरावट स्टॉक में हुआ टाइम पास के लिए तो बिल्कुल भी नहीं हुआ। इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न है कि इनके ऊपर एक बहुत बड़े एलिगेशन लगे जो कि रिपोर्ट के जरिए कि थाउजेंड करोड़ के अनअकाउंटेड सेल्स पाए गए आईटी डिपार्टमेंट के साइड से। वो न्यूज़ अभी भी जारी है, तो कभी भी कुछ भी सामने हमारे निकल के आ सकता है। और अगर इनके अगेंस्ट आया तो जितना स्टॉक भागा है ना चार हज़ार के लेवल से, मतलब हज़ार पॉइंट की, उतना एक दिन में भी गिरते हुए आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि आप देख सकते हो कि स्टॉक यहाँ पे गिरा था, फिर स्टॉक चार हज़ार नौ सौ पे अटका हुआ था दस जनवरी को, मतलब दस जनवरी को। उसके बाद जैसे एक न्यूज़ है स्टॉक, उसके बाद भी स्टॉक कितना एक ही दिन में बाईस परसेंट गिरा। तो सेम इतना कमबैक किया ना, अगर एक नेगेटिव न्यूज़ इनके अगेंस्ट आ गया कि नहीं अब ये न्यूज़ निकल गया कि मैनेजमेंट ने घपला किया या मैनेजमेंट के ऊपर ही कुछ आरोप लग गए या जो आरोप लगे थे वो सिद्ध हो गए, तो जितना भागा है उतना एक दिन में गिरते हुए भी आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप उन चीज़ों को झेलने के लिए भी रेडी हो कि हाँ मैं रेडी हूँ, तो चाहो तो सोलह परसेंट की गिरावट में एक इंस्टॉलमेंट, ज़्यादा नहीं एक इंस्टॉलमेंट से आप अपना शुरुआत करो, इससे आपका रिस्क भी कम हो जाएगा। मान लो इनके अगेंस्ट न्यूज़ आ गया और स्टॉक गिर गया, तो आप बहुत ही आपने कम इन्वेस्टमेंट किया, तो गिरावट जब होगा स्टॉक में और भी एवरेज करने के लिए आपके पास बहुत अच्छे खासे कैपिटल रहेंगे। और मान लो स्टॉक यहाँ से कम बैक कर भी लेता है तो भी आपने एक स्टॉक में लगा दिया, आपने पार्टिसिपेट भी कर लिया, एक स्टॉक में लगाने से आपका पार्टिसिपेट भी हो जाएगा और कुछ भी हो जाए तब भी आपका रिस्क भी आप मतलब आप रिस्क को भी आराम से मैनेज कर लिया। और प्रॉब्लम देखा जाए जो एक साल वाले हैं उनको तो बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, आज भी उनके पास 56% के प्रॉफिट है, वो चाहे तो कुछ भी डिसीजन ले सकता है। हाँ प्रॉब्लम उनको हो रहा है जिन्होंने इसी बीच में बाय किए एक से दो मंथ के बीच में, बाकी पाँच पाँच साल तो उनके पास तो साढ़े छः सौ परसेंट के आज भी धमाकेदार प्रॉफिट है। तो सेम चीज़ है, कंपनी खराब नहीं है। तो अगर फाइव थाउजेंड को ब्रेकआउट है और उसके ऊपर अगर सस्टेन दिखाए तो बड़ा रैली आ सकता है। और सेम अगर आपको पार्टिसिपेट करना है, अगर आपने अभी तक नहीं किया और आपको ऐसा लगता है कि ये बाउंस बैक कर लेगा, तो सेम चीज़ है, खराब सिचुएशन के लिए आप अगर रेडी हो तो ज़्यादा नहीं, एक स्टॉल में से आप अपना शुरुआत करो, आपके रिस्क भी मैनेज हो जाएगा और आपका पार्टिसिपेंट भी हो जाएगा। अच्छी कंपनी आज नहीं तो कल ये डेफिनेटली कम बैक करते हैं, आपको लॉन्ग टाइम में देखने को मिल जाएगा। आखिरी स्टॉक की बात करें तो अथॉस लिमिटेड के बारे में। सो एथॉस लिमिटेड की बात करें तो आज के दिन में इन स्टॉक में लगभग हमें डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी देखने को, और पिछले दो दिन की बात करें ये एक्चुअल में पाँच दिन की नहीं, इसमें से मैक्सिमम तेजी आपको कल और आज ही के दिन देखने को मिला। कल के दिन जो तेजी आया था आठ परसेंट के, उसके पीछे एक धमाकेदार रीजन था जो कि बाजार क्लोज होने के बाद हमें वो न्यूज़ देखने को मिला था कि कंपनी ने एक, एक कंपनी को टेन लाख शेयर्स हमें बाइंग करते देखने को मिला। कंपनी के नाम आप देख सकते हो जिनमें एथॉस लिमिटेड के लगभग फिफ्टी परसेंट के होल्डिंग है। तो कल के दिन बाजार क्लोज होने के बाद हमें ये अपडेट आते हुए हमारे सामने देखने को मिला था, तो जिसके चलते आप बोल सकते हो कल के दिन स्टॉक में एक कमाल की रैली देखने को मिला था। सो एथॉस लिमिटेड की बात करें, लगातार अपने बिजनेस को वो एक्सपांड करते जा रहे हैं, जिनके चलते जब से ये कंपनी लिस्टिंग हुआ हार्डली डेढ़ साल हुआ, उसमें से ढाई सौ ढाई सौ परसेंट के प्रॉफिट और एकदम फ्रेश ऑल टाइम हाई पे। तो बहुत अच्छी कंपनी अगर आपके पास है, बहुत लंबे अवधि के लिए बने रह सकते हो। हर एक मतलब बहुत लोअर लेवल पे कवर किया था, तो अभी एंट्री मत लो, कभी ना कभी अगर मौका देता है दस परसेंट पंद्रह बीस परसेंट के, तब चाहो तो आप उसमें अपना फ्रेश एंट्री लेने के बारे में विचार कर सकते हो। तब तक के लिए आप चाहो तो स्टॉक को फोकस बना के रख सकते हो।